सीएम योगी ने प्रदेश में अवैध खनन पर शिकंजा कसने के सख्त निर्देश दिए हैं, लेकिन खनन माफिया जिले बेखौफ धरती का सीना चीर कर अवैध खनन कर रहे हैं। bahraich जिले के रामगांव पुलिस ने दरगाह थाना क्षेत्र की सीमा पर अवैध बालू खनन में लगी 5 गाड़ियों को घेराबंदी कर दबोच लिया है, लेकिन खनन माफिया मौके से फरार हो चुके हैं। दरअसल दरगाह थाना क्षेत्र सीमा पर स्थित मीरपुर कस्बे में खनन माफिया बेखौफ होकर अवैध बालू खनन कर रहे थे। कई दिनों से हो रहे खनन से दरगाह पुलिस क्यों अनजान है, ये बात जग जाहिर है। अवैध बालू खनन की जानकारी होते ही रामगांव पुलिस ने अपने थाना क्षेत्र में घेराबंदी कर ली। पुलिस ने मौके से बालू खनन में लगी 5 ट्रैक्टर ट्रॉलियों को पकड़ लिया है। खनन कर रहे 3 लोग मौके से भाग गए। पुलिस सभी गाड़ियों को थाने ले जाकर सीज कर चुकी है। देखिए ये रिपोर्ट।
इसमें रामगांव थाने में मीरगंज कस्बे के पास में से अवैध खनन लोग कर रहे थे। सूचना पर पुलिस गई और वहां से 4 ट्रैक्टर और 5 ट्रालियां पकड़ कर लाई है और उनको सीज किया गया है और उस पर जो है विधिक कार्रवाई की जा रही है।
दरगाह थाना क्षेत्र में अभी भी अवैध खनन जारी है, इसके लिए आप लोग क्या कार्रवाई?
इसके लिए हम लोग इसकी जांच करा रहे हैं, जैसा पाया जाता है तो कार्रवाई की जाएगी।
Next9news room के लिए bahraich से गौरव पटवा की report.
Subscribe now to receive new updates, reviews and news.